Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बड़े ही इंपॉर्टेंट डेटा टाइप की, जो कि है arrays in solidity. तो आइए शुरू करते हैं। तो जब हम बात करते हैं एरेज की solidity में, तो बेसिकली एरेज दो टाइप की होती हैं solidity में। एक होती है हमारी फिक्स साइज एरे और दूसरी होती है हमारी डायनेमिक साइज एरे। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे फिक्स साइज एरे के बारे में और आने वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे डायनेमिक साइज एरे। तो चलिए चलते हैं अपनी रिमिक्स आईडीई पे। तो फिक्स साइज एरे क्या होती है पहले ये बात कर लेते हैं। तो फिक्स साइज एरे हमारी वो एरे होती है जिसमें कंपाइल टाइम में हमें लेंथ ऑफ एरे पता होता है। अब इसका मतलब क्या है, तो ये एग्जांपल से मेरी समझ में आ जाएगा। अगर आपने कोई और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी है तो डेफिनेटली आप समझ ही रहे होंगे, बट अगर आपने नहीं पढ़ी है तो भी मैं थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ कि क्या होता है। तो आइए पहले देखते हैं कि क्या सिंटेक्स होता है हमारे एरे को डिक्लेयर करने का। तो पहले हमें क्या लिखना होगा, डेटा टाइप, मतलब हम लोग कौन से टाइप की एरे बना रहे हैं। तो क्योंकि हम लोग इंटीजर की वैल्यू में देखना चाह रहे हैं तो हम लोग चाहे तो E I I N T use कर सकते हैं या फिर यू I N T use कर सकते हैं, राइट। तो यह हमने आप लिया अनसाइन इंटीजर और फिर हमने ब्रैकेट किया और इसी ब्रैकेट के अंदर हम बताएंगे कि कितने साइज़ की एरे हम बनाने जा रहे हैं। लेट्स से मैंने फोर साइज़ की बनाई, मतलब इसमें फोर एलिमेंट्स हम लोग पुट कर पाएंगे। फिर हमें इसकी विजिबिलिटी बतानी होगी, तो लेट्स से मैंने विजिबिलिटी बता दी इसकी पब्लिक, और उसके बाद हमें एरे का नाम लेना होगा। तो लेट्स से मैंने इसका नाम लिख दिया ए आर आर, और फिर हमें स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करना होगा जहाँ पे हम अपने एलिमेंट्स को रखेंगे। लेट्स से मैंने एलिमेंट की वैल्यू ली ten, twenty and thirty and forty, ठीक है। तो ये हमारी एरे क्या होगी, एक तरह से डिक्लेयर हो गई। अब इसको हम लोग कंपाइल करते हैं, तो कंट्रोल प्लस एस करिएगा तो ये कंपाइल हो जाएगी। तो ये देखिए ग्रीन हो गया है, तो मतलब ये कंपाइल हो चुकी है। और क्योंकि हमने यहाँ पे इसे पब्लिक बनाया हुआ है तो ऑटोमेटिकली इसके लिए क्या बन गया होगा, इसका गेटर फंक्शन बन गया होगा। तो आइए चलिए इसको डिप्लॉय करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से शो होती है। तो ये हमारा डिप्लॉय हो गया और अब हमारा ये, ये देख रहे हैं यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बन गया है, मतलब कि ये कॉन्ट्रैक्ट हमारा डिप्लॉय हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये मेरे ए आर आर है, मतलब मेरे एरे का नाम आ रहा है। और इसके बाद वो कह रहा है कि यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बेसिकली हम यहाँ पे लिखेंगे कि हम कौन सी वैल्यू को एक्सेस करना चाहते हैं, कौन से इंडेक्स को एक्सेस करना चाहते हैं। तो लेट्स से अगर मैं जीरोथ इंडेक्स को एक्सेस करना चाहता हूँ तो मैं लिखूंगा जीरो और फिर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे जीरोथ इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू है, टेन है। इसी तरह से मैं यहाँ पे लिखूंगा लेट्स से वन, तो ये हमें दिखाएगा कौन सी वैल्यू है, ट्वेंटी है। तो इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इंडेक्स पुट करके अपनी एरे की वैल्यूज़ को चेक कर सकते हैं। और लेट्स से अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया फाइव तो क्या होगा, अगर मैंने यहाँ पे लिखा फाइव तो ये आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा और इसमें हमें कोई भी चीज़ नहीं मिलेगी। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ भी नहीं मिल रहा है। तो हमें हमेशा याद रखना है कि हमें कितने इंडेक्सेस तक वैल्यू ले सकते हैं, zero, one, two, three and four, मतलब उसके आगे नहीं ले सकते और उससे कम भी नहीं ले सकते, क्योंकि अगर हमने उससे कम भी ली तो भी ये कोई इसकी रेंज में नहीं है, तो हमें कोई भी वैल्यू यहाँ पे नहीं मिलेगी। बट लेट्स से अगर मैं इसको चेक करता हूँ थ्री पे तो आप देखेंगे यहाँ पे आंसर आएगा फोर्टी। ओके, तो ये हमारी एरे क्या होगी, एक तरह से डिक्लेयर होगी और किस तरह से ये वर्क करती है ये हमने देख लिया। और आपने ये भी समझ लिया होगा कि कंपाइल टाइम पे फिक्स एरे का क्या मतलब है फिक्स साइज का, क्योंकि हमने कंपाइल टाइम में इसका क्या बता दिया है, साइज बता दिया है कि क्या इसका साइज होगा। तो पहले ही से ही हमारे कंपाइलर को पता है कि ओके इसका साइज क्या होने वाला है, तो एक एरे उतने साइज की क्या हो चुकी है, बन चुकी है।
और क्योंकि हमारे यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे साइज ऑफ एरे क्या है, फोर है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे फिफ्टी करता हूँ तो क्या होगा, तो हमारा ये एरर देगा। वाई? क्योंकि अब ये आउट ऑफ बॉन्ड एरर दे रहा है। आउट ऑफ बॉन्ड एरर का क्या मतलब है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे हमने साइज कितनी बताई थी एरे की, फोर बताई थी, और हमने कितने एलिमेंट्स डाले, फाइव, तो इसीलिए यहाँ पे क्या दे रहा है, एरर दे रहा है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो आइए अब एक चेक करते हैं, हम अपने एरे में कुछ पर्टिकुलर वैल्यू को क्या करते हैं, सेट करके देखते हैं। तो किस तरह से वैल्यू को हम लोग सेट करते हैं अपनी एरे में। तो पहले हम लोग लिखेंगे फंक्शन, ठीक है, फंक्शन कीवर्ड, फिर फंक्शन का नाम, और लेट्स से मैं इसको इसमें क्योंकि दो वैल्यूज पुट करना चाहता हूँ, एक होगी U I N T index, मतलब किसी पर्टिकुलर इंडेक्स पे, और क्या वैल्यू पुट करना चाहता हूँ, राइट, वैल्यू, है ना। और इसके बाद हम लोग करेंगे इसे पब्लिक, और फिर मैं यहाँ पे करूँगा इसे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि हमारे एरे का नाम है ए आर आर, और हम लोग ए आर आर में लेट्स से किसी इंडेक्स पे, लेट्स से किसी इंडेक्स पे वैल्यू डालना चाहते हैं जो भी हमने ट्रांसफ़र की है। तो कुछ इस तरह की चीज़ हम लोग करना चाहते हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली इसको जाएंगे, इसको हम लोग पहले करेंगे कंपाइल। तो ये देखिए यहाँ कंपाइल कर लिया कंट्रोल प्लस एस से। अब हम लोग आ जाएंगे इसके बाद डायरेक्टली डिप्लॉय, और ये हमारे डिप्लॉय हो गया है। अब इसको चेक करते हैं, तो ये देखिए हमारे सेटर में दो वैल्यूज़ पूछ रहा है, और यहाँ के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, अपनी एरे की वैल्यूज चेक कर सकते हैं। तो आइए पहले लेट्स से पहले जीरो की वैल्यू चेक ही कर लेते हैं कि जीरो पे वैल्यू क्या है। तो पहले जीरो पे वैल्यू टेन है, तो लेट्स से मैं चाहता हूँ कि जीरो वैल्यू पे टेन ना होके लेट्स से हंड्रेड हो, तो ये पॉसिबल है। तो मैंने यहाँ पे किया सेटर फंक्शन कॉल और ए आर आर को कॉल, तो अब ये देखिए वैल्यू हमारी यहाँ पे चेंज हो गई है। मैं थोड़ा इसको इंक्रीज कर देता हूँ, तो ये देखिए वैल्यू यहाँ पे चेंज हो गई है। और अगर लेट्स से मैं चेक करना चाहता हूँ कि मेरी थर्ड वैल्यू पे क्या है, तो ए आर आर पे थर्ड पे फोर्टी है, तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मेरी थर्ड पे वैल्यू हो जाए लेट्स से नाइन नाइन नाइन, तो और यहाँ पे मैंने किया कॉल, और अब देखिए ए आर आर में वैल्यू क्या हो गई, नाइन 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 हो गई। तो इसी तरह से हमारी फंक्शन, हमारी एरे को क्या किया जाता है, डिक्लेयर किया जाता है, और इसी तरह से इसमें वैल्यू सेट की जाती है। अच्छा, ये तो हो गई बात मतलब एरे को किस तरह से वैल्यूज को हम लोग सेट करते हैं। अब एरे में एक बिल्ट इन फंक्शन भी होता है, या फिर उसको कहिए एक मेंबर होता है, जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं अपने एरे की लेंथ। तो आइए अब इसकी एरे की लेंथ डिटरमाइन करते हैं। तो उसके लिए हम लोग लिखेंगे फंक्शन, उसके बाद लेट्स से इसकी लेंथ, लेंथ एंड then उसके बाद पब्लिक व्यू रिटर्न्स, क्योंकि हम लोग यहाँ पे वैल्यू को रिटर्न कराने वाले हैं, तो रिटर्न्स और उसका टाइप क्या होगा, यू I N T, क्योंकि लेंथ हम लोग रिटर्न कराएंगे। और उसके बाद मैं आऊँगा यहाँ पे रिटर्न, और उसके बाद हम लोग देखिए अपने एरे का नाम लिखेंगे ए आर आर डॉट, और जो भी इसकी लेंथ है, मतलब कि जो हम इसकी लेंथ डिटरमाइन करना चाहते हैं वो हम लोग डॉट लेंथ लगा के क्या करेंगे, डिटरमाइन करेंगे। अब मैं इसको फिर से करता हूँ कंपाइल, उसके बाद मैं करता हूँ इसे डिप्लॉय, और अब आप देखिएगा यहाँ पे तो हमारे पास, अब आप देखेंगे तो लेंथ करके हमारे पास एक फंक्शन आ गया है, और इसके थ्रू जैसे ही मैं इसे क्लिक करूंगा तो ये क्या करेगा, मुझे लेंथ ऑफ एरे बता देगा जो भी हमने यहाँ पे बनाई है। तो यहाँ पे मैंने किया कि लेंथ, और आप देखिए यहाँ पे वैल्यू क्या, यहाँ पे क्या वैल्यू शो हो रही है, यहाँ पे वैल्यू हमारी फोर शो हो रही है। अब फोर क्यों शो हो रही है? क्योंकि इस समय हमारी लेंथ ऑफ एरे क्या है, सॉरी इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ, ज़्यादा हो गया, राइट। हाँ, तो इसकी लेंथ ऑफ एरे क्या है हमारी फोर है, तो इसलिए हमारी ये शो हो रही है। तो ये बिल्ट इन है, मतलब इसको आपको कुछ बताना नहीं पड़ता है। ये एक मेंबर है समझ लीजिए, जो हमारी एरे डॉट लेंथ, मतलब इसके थ्रू हम क्या कर पाते हैं, अपने एरे की लेंथ को डिटरमाइन कर पाते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ इसे कमेंट करिएगा। और मैं डेली नए नए वीडियोस डालता हूँ और नए नए कोर्सेज आप मेरे चैनल पर जल्दी ही देखेंगे, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।